नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय के चौथे अध्याय, जिसका नाम है उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज। तो विद्यार्थियों, इस चैप्टर पे मैंने कुल तीन वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत किए, जिसके माध्यम से मैंने इस चैप्टर के अधिकांश हिस्सों को समाहित करने का प्रयास किया है। विद्यार्थियों, अब आपके समक्ष यह चौथा वीडियो है जो इस चैप्टर का अंतिम वीडियो होगा। इसमें मैंने प्रश्नोत्तरों को तो शामिल किया ही है विद्यार्थियों, साथ ही साथ मैं यह प्रयास करूंगा कि यदि इस चैप्टर का कोई भी अंश विगत तीन वीडियो में यदि छूट गया हो तो उसे भी मैं उसी क्रम में आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इतिहास आठवीं कक्षा, ऑल क्वेश्चन आंसर्स, प्रश्नोत्तरी, यानी कि ये प्रश्नोत्तरी वीडियो है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं विद्यार्थियों, और आप अपने जेसीईआरटी इतिहास पाठ्यपुस्तक के पेज नंबर 55 को खोल लें। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले आपके समक्ष जो प्रश्नोत्तर हैं वो फिल इन the blanks वाले हैं, और उसमें पहला प्रश्न है, झूम खेती को भी कहा जाता है, यानी कि झूम खेती को और क्या कहा जाता है? तो और उसे कहा जाता है स्थानांतरित खेती, या फिर अंग्रेजी में हम उसे कहेंगे शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। समझे होंगे विद्यार्थियों। अब आगे है दूसरा प्रश्न, यानी कि फिल इन the blanks का दूसरा प्रश्न, मुद्रा की सुविधा नहीं होने के कारण फिर खाली स्थान है का प्रचलन था। मुद्रा का मतलब होता है विद्यार्थियों रुपया पैसा, यानी कि जब रुपया पैसा का प्रचलन नहीं था तो कौन सी प्रणाली, लेन देन की कौन सी प्रणाली प्रचलन में थी? तो विद्यार्थियों उसे हम कहते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली, अंग्रेजी में उसे कहा जाता है बार्टर सिस्टम। अब चलिए हमारे समक्ष तीसरा सवाल है, चरवाहे, चरवाहे यानी जो पशुओं को चराते हैं, खाली स्थान है के अनुसार अपने स्थान व जानवर बदलते रहते थे, यानी कि चरवाहे किस चीज़ के अनुसार अपने स्थान और जानवर बदलते रहते थे? इसका उत्तर होगा विद्यार्थियों मौसम, यानी कि मौसम के अनुसार। अगला सवाल है विद्यार्थियों, आदिवासी इलाकों में फिर खाली स्थान है का महत्वपूर्ण स्थान होता है। तो किसका महत्वपूर्ण स्थान होता है? तो इसका उत्तर होगा मुखिया। लेकिन विद्यार्थियों यहाँ एक बात याद रखिएगा कि जो पंचायती चुनाव के तहत जिस मुखिया का चुनाव होता है उस मुखिया का संबंध इस स्थान पे नहीं है। यहाँ आदिवासियों के जो मुखिया हैं वो जैसे झारखंड क्षेत्र में मुंडा, मानकी, पाहन, इस तरह से जो सिस्टम होता है, तो मुखिया का संदर्भ यहाँ पर उससे है, ना कि चुनाव वाले मुखिया से, है ना। तो आप समझे होंगे विद्यार्थियों। अब आगे हम चलते हैं सवाल नंबर दो में, कुल पाँच सवाल हैं और इसमें हमें कुछ संक्षेप में उत्तर लिखना है। तो पहला इसमें प्रश्न है कि झूम खेती कैसे की जाती है। अभी अभी जैसा कि मैंने आपको बताया शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के बारे में, स्थानांतरित खेती के बारे में कि स्थानांतरित खेती या झूम खेती कैसे की जाती है। तो इसका उत्तर आप देखिए विद्यार्थियों, इसमें क्या है, आप स्क्रीन पे ध्यान से देखिए। इसको मैंने पॉइंट वाइज लिखा हुआ है। जंगलों में पेड़ों की ऊपरी शाखाओं को काटना, कहने का मतलब जो जंगल झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, इन क्षेत्रों में क्या होता है विद्यार्थियों, और साथ ही साथ पूर्वोत्तर के जो राज्य हैं, है ना, जैसे कि मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, तो काफ़ी घने वन पाए जाते हैं यहाँ पे। तो इन घनों घने वनों में क्या होता है, जंगलों में पेड़ों की ऊपरी शाखाओं को काट दिया जाता है। काटने पे क्या होता है आगे नेक्स्ट, सूख जाने पर उनको धरती पर जला देना, यानी जहाँ पे वो गिरता है वहीं पे जला देना। आगे है राख में, यानी जला देने पे तो राख बनेगा ना विद्यार्थियों, तो राख में पोटास होने के कारण धरती का उपजाऊ हो जाना। आगे है जंगल की उस भूमि में अनाज के बीजों का बिखेर दिया जाना। प्राकृतिक जल पाकर पौधों का बड़ा हो जाना और अनाज तैयार हो जाना। साल दर साल इसी तरह खेती का होना झूम खेती कहलाता है। तो समझ गए होंगे विद्यार्थियों कि झूम खेती क्या होती है। अब आपके समक्ष अगला सवाल है कि अंग्रेज काश्तकारों को अस्थायी रूप से क्यों बसाना चाहते थे। तो सबसे पहले तो आप समझिए काश्तकार माने क्या। काश्तकार का मतलब कि वह व्यक्ति जो खेती किसानी करता है, यानी टीनेंट फार्मर आप उसको बोल सकते हैं, जो अनाज उपजाने का काम करता है। तो अंग्रेज लोग जो थे वो काश्तकारों को अस्थायी रूप से क्यों बसाना चाहते थे, तो इसको भी मैंने पॉइंट वाइज लिखा है विद्यार्थियों कि अस्थायी रूप से एक जगह रहने वाले किसानों को नियंत्रित करना अंग्रेजों के लिए आसान था। अंग्रेज चाहते थे कि उनके शासन के लिए आय यानी कि इनकम का नियमित स्रोत बन जाए। कहने का मतलब यह है कि एक स्थान पर जब वो काश्तकार सुनिश्चित होकर जब रहना शुरू करेंगे तो सरकार को टैक्स देंगे, और टैक्स देंगे तो अंग्रेजों को आय प्राप्त होगी, है ना।
ऐसे समूह से अंग्रेजों को भारी परेशानी होती थी जो यहाँ वहाँ भटकते रहते थे। और एक चीज़ और है कि यहाँ वहाँ भटकते हुए अपना जीवन यापन करने वालों पर नियम कायदे लागू करना कठिन होता है। वो तो हम आज भी महसूस कर सकते हैं कि ऐसे समुदाय के लोग जो एक स्थान पर सुनिश्चित होकर नहीं रहते हैं, उन पर नियम कायदा लागू करना थोड़ा कठिन हो जाएगा, कठिन होता है, है ना। अब चलिए अगले सवाल की ओर हम आगे बढ़ते हैं। महाजनी प्रथा से आप क्या समझते हैं? यानी कि हमारे देश में या दुनिया के अन्य कई देशों में जो इंडिजिनस मनी लेंडिंग सिस्टम जो है, गाँव में जो लेन देन की जो परंपरा है, जो महाजनों से साहूकारों से पैसा का लेन देन किया जाता है, तो वो क्या चीज़ है, यानी महाजनी प्रथा से आप क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर देखिए ध्यान से विद्यार्थियों, महाजनी प्रथा ग्रामीण भारत की बैंकिंग लेन देन व्यवस्था थी और कई मामलों में आज भी है। हाँ बिल्कुल आज भी है। सूदखोर महाजन और साहूकार पैसा देते थे जिसका ब्याज काफी ऊंचा होता था। आज भी हम लोग देखते हैं विद्यार्थियों कहीं कहीं ये सब मामले। अधिकांश मामलों में ये गरीबों के शोषक होते थे, लेकिन गरीबों के पास उधार लेने का दूसरा कोई चारा भी नहीं होता था। कभी-कभी ये महाजन गरीबों की भूमि भी अपने कब्जे में ले लेते थे। तो सोचिए विद्यार्थियों कि इस तरह से जो गरीब है वो कितना प्रताड़ित होता था इस महाजनी व्यवस्था के कारण। आज तो विद्यार्थियों बैंक हैं, ग्रामीण क्षेत्रों में भी बैंक हैं, शहरी क्षेत्रों में भी बैंक हैं। तो यदि कोई लोन लेना चाहे, कोई ब्याज पे पैसा लेना चाहे तो वो ले सकता है और लेता है, है ना। आगे हम लोग बढ़ते हैं। चौथा सवाल जो है, सिद्धू कान्हू कौन थे? तो आप देख सकते हैं सिद्धू कान्हू की यहाँ पे यहाँ पे चित्र भी है, एक तस्वीर भी आप देख रहे हैं। इनके बारे में आपको बताना है कि सिद्धू कान्हू कौन थे। तो विद्यार्थियों मैं बता दूं कि संथाल विद्रोह जो है सन 1855 में हुआ था। कहाँ हुआ था? झारखंड के संथाल परगना क्षेत्र में, राजमहल क्षेत्र में, है ना। आज वहाँ पे जो कई ज़िले हैं, आप लोग को पता होगा विद्यार्थियों की साहबगंज है, पाकुड़ है, गोड्डा है, है ना। इसी तरह से देवघर है, जामताड़ा है, ये सब जो क्षेत्र हैं विद्यार्थियों, वो एक समय संथाल परगना जिला कहलाता था, अभी तो संथाल परगना कमिश्नरी है, है ना। तो चलिए हम लोग देखते हैं सिद्धो कान्हू कौन थे। सिद्धो और कान्हू संथाल विद्रोह के नेतृत्वकर्ता थे, यानी कि ये लोग क्या थे, संथाल विद्रोह के लीडर थे, है ना। संथाल विद्रोह 30 जून 1855 को संथाल परगना झारखंड में हुआ था, जिसमें एक ओर अंग्रेजी फौज और दूसरी ओर हजारों की संख्या में संथाल लड़ाके थे। आगे विद्यार्थियों, असल में ये चार भाई थे। सिद्धो सबसे बड़ा था और उसके तीन अन्य भाई थे, कान्हू, चांद और भैरव। इसलिए हम लोग कहते हैं सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव। ये नाम आपको याद रखना चाहिए विद्यार्थियों। जनजातीय विद्रोह में संथाल विद्रोह सबसे भयानक और मानवता को शर्मसार करने वाला था। विद्यार्थियों, इसमें 10 से पंद्रह हजार संथाली लड़ाकों की मौत हुई थी। बहुत सारे अंग्रेज भी मारे गए थे, ब्रिटिश फौज के सिपाही भी मारे गए थे, लेकिन संथालों को बहुत बड़ी क्षति हुई थी। उपनिवेशवाद की लड़ाई में संथालों की यह सबसे बड़ी कुर्बानी थी। ये बात हमें याद रखना होगा विद्यार्थियों की उपनिवेशवाद की लड़ाई में संथालों ने जो कुर्बानी दी थी वो कोई सामान्य कुर्बानी नहीं थी। आगे है विद्यार्थियों आपके समक्ष अगला सवाल, खरवार विद्रोह क्यों हुआ था? तो खरवार विद्रोह के बारे में भी हम जानते हैं कि खरवार विद्रोह भू राजस्व यानी कि लैंड रेवेन्यू बंदोबस्त व्यवस्था के खिलाफ एक आंदोलन था, है ना। इसका संबंध भी जमीन से ही था, है ना। खरवार विद्रोह का संबंध भी भूमि से ही था, भूमि से जो लगान वसूला जाता है उसी से था। इसके नेतृत्वकर्ता भगीरथ माझी थे। 1874 में हुआ यह विद्रोह प्रारंभ में एकेश्वरवाद और सामाजिक सुधार की शिक्षा देता था। भागीरथ माझी ने अंग्रेजी सरकार के प्रति असहयोगात्मक रुख अपनाया और खुद को राजा घोषित करते हुए लगान वसूलना शुरू किया। यह अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध खुला चैलेंज था। तो समझे होंगे विद्यार्थियों खरवार विद्रोह के बारे में। अब चलिए कुछ और सवाल हमारे समक्ष हैं। बिरसा मुंडा ने अपने अनुयायियों के सामने क्या घोषणा की? तो बिरसा मुंडा के बारे में तो हम लोग पहले भी पढ़े हैं, लेकिन चलिए इस प्रश्न का उत्तर हम लोग बनाते हैं।
बिरसा मुंडा ने अपने अनुयायियों के सामने क्या घोषणा की? बिरसा ने अपने अनुयायियों से आह्वान किया कि वे अपने गौरवपूर्ण अतीत को पुनर्जीवित करने के लिए संकल्प लें। बिरसा ने अपने लोगों से आह्वान किया कि वे शराब पीना छोड़ दें, गांव को साफ रखें और डायन यानी कि विचक्राफ्ट और जादू टोना यानी सोसरी में विश्वास ना करें। बिरसा ने खुद यह ऐलान कर दिया कि उन्हें भगवान ने लोगों की रक्षा और उनको दुखों की गुलामी से आज़ाद करने के लिए धरती पर भेजा है। समझे होंगे विद्यार्थियों। अब आपके समक्ष अगला सवाल है, कंपनी शासन के बाद आदिवासी इलाके में क्या बदलाव हुए? कंपनी शासन के बाद आदिवासी इलाके में क्या बदलाव हुए? बहुत कुछ बदलाव हुए विद्यार्थियों। इसको हम लोग पॉइंट वाइज देखते हैं। कंपनी शासन के बाद भारत की जनजातियां एक अलग समुदाय में न रहकर देश की मुख्य सामाजिक जीवन धारा का अंग बनने लगी। पूरे भारत के आदिवासी बाहरी प्रभाव से नहीं बच पाए और धीरे-धीरे ब्रिटिश भारत के सामाजिक संगठन में उनका विभिन्न स्तरों पर विलयन होता रहा। आगे विद्यार्थियों, अधिकांश आदिवासी क्षेत्रों का भारी शहर शहरीकरण होने की स्थिति में आदिवासी अपने ही निवास क्षेत्रों में अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटी बनकर रह गए। कितने दुर्भाग्य की बात है विद्यार्थियों कि जहां वे बहुसंख्यक थे वहां वे क्या हो गया, अल्पसंख्यक होके रह गए। वे संख्या में इतने कम हो गए कि वे अपनी बात तक सरकार तक पहुंचाने की स्थिति में नहीं रहे। कई क्षेत्रों में ऐसा हुआ। बहुत सारे ऐसे शहर हैं विद्यार्थियों, आप झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में बहुत सारे आप ऐसे शहर देख सकते हैं जहां कभी आदिवासियों के गांव हुआ करते थे, लेकिन आज वहां रांची बसा हुआ है, जमशेदपुर बसा हुआ है, बोकारो है, धनबाद है, राउरकेला है, भिलाई है, रायपुर है, ना जाने कितने बड़े बड़े शहर बसे हुए हैं। आज भी बन रहे हैं, आज भी बहुत सारे शहर बस बस रहे हैं। जैसे उड़ीसा में अभी अभी नया शहर बसा कलिंगा नगर, कभी वो आदिवासियों का क्षेत्र हुआ करता था, है ना। तो आदिवासी जो है वहाँ पे संख्या में कम होने लगे और वहाँ पर बाहरी वर्चस्व बढ़ने लगा। कुछ और है विद्यार्थियों इसी सवाल में कि कई क्षेत्रों में आदिवासी अपनी भूमि से बेदखल कर दिए गए। बिल्कुल। आगे है ईसाई यानी कि क्रिश्चियन मत स्वीकार किए जाने के कारण आदिवासियों के खान पान, वेशभूषा, प्रसाधन एवं आभूषणों पर भी प्रभाव पड़ा। विद्यार्थियों, बहुत सारे आदिवासी जो हैं ईसाई बन गए, तो ईसाई बन जाने के कारण उनका खान पान भी बदला, वेशभूषा भी बदली, कपड़ा पहनने का तरीका, रहने का तरीका, प्रसाधन है ना, आभूषण, ये जो पहले परंपरागत था उसमें बदलाव आया।
आगे है, जंगलों पर आदिवासियों का नियंत्रण नहीं के बराबर रह गया, फिर भी इनके जीवन में जंगलों का महत्व बना रहा। और सबसे अंतिम पॉइंट है विद्यार्थियों, काम यानी कि जॉब की तलाश में आदिवासी भी अपने वन क्षेत्रों से बाहर निकल निकल कर देश के विभिन्न क्षेत्रों में जाकर निवास करने लगे और इस प्रकार उनका जीवन पूरी तरह बदलने लगा। विद्यार्थियों, अब आगे बढ़ते हैं। वन कानूनों में बदलाव का आदिवासी समाज ने विरोध क्यों किया? तो एक वीडियो के माध्यम से तो हम लोगों ने वन कानून के बारे में काफ़ी कुछ समझा है, लेकिन चलिए अब यहाँ हम प्रश्नों का, का जो हल करेंगे तो हल के क्रम में हम क्या लिख सकते हैं। वन कानूनों में यानी कि फॉरेस्ट के लिए जो कानून बनाया गया तो उसका आदिवासी समाज ने क्यों विरोध किया? तो आप देख सकते हैं विद्यार्थियों, वन कानूनों में बदलाव का आदिवासी समाज ने विरोध क्यों किया? अंग्रेजों के बनाए वन कानूनों से पहले जंगलों में रहने वाले आदिवासियों और वन और वन में रहने वाले जीव जंतुओं के बीच अन्योन्याश्रय संबंध हुआ करता था। कहने का मतलब कि एक और आदिवासी, दूसरी ओर वन और तीसरी ओर उसमें रहने वाले जीव जंतु, सब एक दूसरे पे डिपेंड थे, है ना। ये आदिवासी जो हैं वो खुद को जंगल का राजा नहीं समझते थे, बल्कि वे जंगल के सेवक थे और उनकी प्रवृत्ति जो थी वो वनों की रक्षा करने की थी। तो एक प्रकार से झूठा आरोप लगाकर आदिवासियों पर मनगढ़ंत आरोप लगाए गए और आदिवासियों को कारावास की सज़ा भी होने लगी थी। और यही कारण है कि आदिवासियों ने वन कानूनों का विरोध किया। एक तरह एक तरह से तो देखिए, एक उनकी आजीविका भी छीनी जा रही थी और दूसरी ओर उनके ऊपर मनगढ़ंत आरोप लगा करके उन लोगों को प्रताड़ित भी किया जा रहा था। आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, बिरसा मुंडा ने उलगुलान क्यों किया था? तो इसको आप लोग देख लीजिए विद्यार्थियों कि बिरसा मुंडा ने उलगुलान क्यों किया था। तो वन कानूनों के बारे में तो आप लोग समझ ही गए होंगे विद्यार्थियों, और कुछ-कुछ वन कानूनों से जुड़ा हुआ ही मामला है बिरसा का उनगुला उलगुलान भी, कि कहीं ना कहीं वन की जो भूमि है और जंगल है, उन्हीं से उसी से जुड़ा हुआ है बिरसा मुंडा का उलगुलान। तो इसमें आप देख सकते हैं उलगुलान का शाब्दिक अर्थ है भारी उथल पुथल, भारी उथल पुथल, है ना। तो चलिए देखते हैं बिरसा मुंडा ने उलगुलान क्यों किया था। तो इसका उत्तर है विद्यार्थियों, बिरसा मुंडा का उलगुलान एक बड़े उद्देश्य के लिए था।
आदिवासी सम्मानपूर्ण जीवन जी सकें, इसके लिए एक संघर्ष था उलगुलान। आदिवासी अपनी खोई हुई जमीन कैसे प्राप्त करें, इसके लिए एक प्रयास था उलगुलान। अंग्रेजों, सामंतवादी शक्तियों, जमींदारों, दिकुओं और दूसरे अन्य सभी लोग जो किसी न किसी रूप में आदिवासियों को प्रताड़ित कर रहे थे, पीड़ित कर रहे थे, उनके विरुद्ध एक जंग था उलगुलान। और विद्यार्थियों, बिरसा मुंडा का उलगुलान अपने धर्म की रक्षा के लिए भी था। तो विद्यार्थियों, इस उत्तर से आप जरूर सहमत होंगे। उलगुलान का शाब्दिक अर्थ है भारी उथल-पुथल, जो मैं आपको बता चुका हूँ। और उलगुलान करने के पीछे बहुत सारे उद्देश्य थे, लेकिन उसमें जो मुख्य उद्देश्य तो यही था कि आदिवासियों की सम्मान की रक्षा हो सके, खोई हुई जमीन उन्हें प्राप्त हो सके, और जो लोग उनको प्रताड़ित कर रहे थे उन्हें भी हानि पहुंचाया जाए, है ना, और अपने धर्म की रक्षा भी हो सके। विद्यार्थियों, अब आपके समक्ष है एक और सवाल, संथाल विद्रोह के क्या परिणाम हुए? जो संथाल विद्रोह हुआ था 1855 में, उसका क्या परिणाम हुआ था? तो चलिए इसे भी हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें है विद्यार्थियों, विद्रोह को कुचलने के बाद, यानी कि संथाल विद्रोह को जब कुचल दिया गया तो इसके बाद क्या हुआ कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को संथाल लोगों के विकास के लिए भी सोचना पड़ा। तो ये है संथाल विद्रोह का पहला परिणाम कि ठीक है, संथालों को बहुत हानि हुई, लेकिन ब्रिटिशर्स को भी ये सोचना पड़ा कि कैसे संथालों का विकास किया जा सके। संथाल विद्रोह के पश्चात संपूर्ण संथाली क्षेत्र को मिलाकर एक अलग जिला बनाया गया, जिसका नाम संथाल परगना रखा गया। आज विद्यार्थियों, संथाल परगना नाम से एक कमिश्नरी है, यानी कि प्रमंडल है, है ना। आगे है, ब्रिटिश मिशनरियों को छोड़कर बाकी अन्य यूरोपीय देशों की मिशनरियों को संथाल क्षेत्र में प्रवेश करने की मनाही कर दी गई, यानी कि वे संथाल क्षेत्र में प्रवेश नहीं कर सकते थे। आगे है, तत्कालीन बंगाल सरकार ने, बंगाल सरकार इसलिए मैं बता रहा हूँ विद्यार्थियों कि उस समय ना तो झारखंड था ना तो बिहार था, है ना, 1855 में बंगाल था। तत्कालीन बंगाल सरकार ने कई ऐसे कानून बनाए जिससे संथालों को दूसरे अन्य लोग पीड़ित ना कर सकें। बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी विद्यार्थियों, जैसे कि नाप तौल की जो व्यवस्था थी उसमें भी आदिवासियों को धोखा दिया जाता था, उसमें भी उनको हानि पहुंचाई जाती थी। तो माप तौल की एक स्टैंडर्ड प्रणाली जो है वो आदिवासी क्षेत्रों में लागू किया गया कि वजन सही मिले आदिवासियों को, उनको ठगा नहीं जा सके, है ना।
एक महत्वपूर्ण बात यह भी हुई कि संथाल विद्रोह ने आगे चलकर अन्य जनजातीय विद्रोह के लिए एक पथ प्रदर्शक का काम किया। तो विद्यार्थियों, यहाँ तक आप समझे होंगे और इस क्वेश्चन, इस चैप्टर के अधिकांश जो भी प्रश्न थे, सभी प्रश्नों को मैंने इस वीडियो के माध्यम से समाहित करने का प्रयास किया। बावजूद इसके मैं आपको ये कहूँगा विद्यार्थियों कि आप जब कभी भी प्रश्नोत्तर बनाते हैं तो खुद की वोकैबुलरी प्रयोग में लाइए, खुद का व्याकरण प्रयोग में लाइए और खुद से उत्तरों को लिखने का प्रयास कीजिए। और जो मेरे उत्तर हैं उनको आप एक संदर्भ के रूप में आप देख सकते हैं कि उत्तर कैसे लिखा जाना चाहिए। यदि कोई उत्तर आपको लंबा लगे, विस्तृत लगे, तो उसको आप चाहें तो शॉर्ट भी कर सकते हैं। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं और इस चौथे चैप्टर को भी मैं यहीं पे समाप्त कर देता हूं। और इसके बाद हम लोग इतिहास विषय के पांचवें अध्याय की चर्चा करेंगे अगले वीडियो के माध्यम से। तो आप वीडियो पे भी बने रहें, टेक्स्ट बुक पे भी बने रहें और बेहतर करने का प्रयास करें। इतिहास की समझ आपकी निश्चित रूप से आगे और बढ़िया होगी और अच्छी होगी। तो ठीक है विद्यार्थियों, इसके साथ ही मैं इस वीडियो को समाप्त कर रहा हूँ। जोहार विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों।